अब ये दुनिया को समझने का वक्त आ गया है कि चीन दुनिया को अस्त्र शस्त्र का धमकी नहीं, बल्कि अपने अर्थशास्त्र का धमकी दे रहा है। ऐसे भी कहा गया है, समरथ के कछु दोष न गोसाई। लगभग एक ही साथ आज़ाद हुए दो मुल्क, एक भारत तो दूसरा चीन, लेकिन दोनों को आर्थिक हालात में अगर तौला जाए तो काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। आज के वैश्विक व्यापारिक युग में चीन भारत को बहुत पीछे छोड़ चुका है। उसी का परिणाम है कि चीन अपने किसी भी पड़ोसी मुल्क को आंख दिखाता रहता है, क्योंकि उसकी आर्थिक स्थिति इतना मजबूत हो गई है जिससे वह अपने आप में बहुत आत्मविश्वास के साथ खेलता है, जिसका कारण है नेता और नीति। एक विश्व स्तरीय आर्थिक विश्लेषण पर हम विचार आज करेंगे जो प्रायः भारत और चीन पर अपना फोकस करेगा। इसमें नीतियों और नेताओं के साथ साथ संयोग का भी परिणाम स्पष्ट करने का कोशिश किया जाएगा, क्योंकि दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है चीन जो खटकता तो सभी के नज़रों में है, लेकिन भिड़ता किसी से नहीं है, और भिड़ता भी उसी से है जो उससे बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। लेकिन इसमें चीन की एक तरफ तो ये चर्चा जरूर करनी पड़ेगी, चीन की एक चीज़ तो जरूर सकारात्मक है कि उसने बीते 40 वर्षों में बहुत हद तक अपने आप के नेताओं को, अपने बिजनेस को, अपने नीतियों को और अपने अन्य तरह के सभी कार्यक्रम को चेंज किया है, जिसका परिणाम है कि आज विश्व का सबसे दूसरा बड़ा अर्थव्यवस्था बन चुका है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपी सीसीपी की स्थापना के शताब्दी समारोह में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अपने आक्रामक तेवर भी दिखाए। ताकतवर देशों को उन्होंने जहां आंखें दिखाई, वहीं अपने पिट्ठू बन चुके देशों को एक प्रकार से लॉलीपॉप का ऑफर किया। उनके इन तेवरों के पीछे चीन की अर्थव्यवस्था में आई जबरदस्त उछाल है। करीब 14 ट्रिलियन लाख करोड़ डॉलर की हैसियत के साथ चीन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। इसके बाद पाँच ट्रिलियन डॉलर वाली जापानी अर्थव्यवस्था है। इन दोनों के बीच अंतर की खाई आपको इस आंकड़े से पता चल जाएगी कि चीन ने बीते 40 वर्षों में अपने आप को कितना प्रगति के पथ पर तेज दौड़ाया है। चीनी अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ उनासी तक महज 202 अरब डॉलर की थी। उसने सिर्फ 40 वर्षों में इतनी तेजी से अर्थव्यवस्था को विकसित किया कि भारत को देखे तो यही लगेगा कि चीन के मुकाबले हम कितना पीछे रह गए हैं।
और वह तब भी जब सदी के नौवें दशक में चीन ने गजब गजब के आर्थिक सुधार लाए थे, तब भारतीय अर्थव्यवस्था उस समय भी कहीं चीन से बेहतर थी। इसमें कोई संदेह नहीं है कि चीन चाहता है कि भारत उसकी श्रेष्ठता को स्वीकार कर ले, लेकिन ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि जो स्वाभिमानी भारतीय राज्य कभी उनकी स्वीकार्यता को प्रमाणित नहीं करेंगे। समय समय पर भारत को उन छोटे देशों से भी चुनौती मिलती रहती है जिनकी न केवल सामरिक बल्कि आर्थिक मोर्चे पर भी कोई खास हैसियत नहीं है। वे इसी धारणा से भारत की परेशानियां बढ़ाने का मुलागत पाल लेते हैं कि उनकी हिचकोले खा रही अर्थव्यवस्था और कोलाहल भरे लोकतंत्र के कारण उनके मंसूबे पूरे हो जाएंगे। आर्थिक रूप से कुछ शक्तिशाली राष्ट्र भी उन्हें इसके लिए उकसाते हैं। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित अर्थशास्त्री मैडिसन ने विश्व के आर्थिक इतिहास से जुड़ा एक अध्ययन किया है। इस अध्ययन के अनुसार 18वीं शताब्दी तक भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था, जिसकी वैश्विक जीडीपी 24% हिस्सेदारी रखती थी। अर्थात पूरे विश्व के जीडीपी में 24% अकेले भारत रहता था, बाकी बचे प्रतिशत में अन्य देश शामिल होते थे। नीदरलैंड से लेकर ग्रेट ब्रिटेन तक अधिकांश यूरोपीय देशों ने भारत में धन की लालसा से ईस्ट इंडिया कंपनी या तमाम तरह के अपने प्रोपेगेंडा अपनाकर भारत से बहुत ज़्यादा धन का शोषण किया। धन की इसी लालसा ने हमारे यहाँ भी रहे सज्जन व्यापारियों को दुष्ट और उत्पीड़क व्यापारी में बदल दिया, हर तरह की नीतियों में बदलाव कर दिया, हमारे हर तरह के संस्कारों में, ईमानदा ईमानों में भी बदलाव कर दिया, जिन्हें भारत में लूट खसोट के लिए अन्य तरह के बहुत सारे पैतरे अपनाए गए। भारत में लूट खसोट के लिए अपने अपने देश के सरकारों से भी समर्थन मिला। आखिरकार उनकी राष्ट्रीय सेनाएं ने टुकड़े टुकड़े में बटी भारतीय रियासत का बहुत मजे से फायदा उठाया और परास्त कर दिया, यानी बांटो और राज करो वाली नीति लगाया और भारत को बर्बाद कर दिया। तब से लेकर अब तक अर्थव्यवस्था कभी पटरी पर आई नहीं। कभी व्यापारियों के रूप में आए विजेता बन जाते और उपमहाद्वीप पर कब्जा कर लेते, तो कभी यहाँ कंपनी खोलने के लिए आते और यहाँ के सत्ता के साथ संघर्ष करके विजयी हो जाते। यही तो भारतीय शोषण की मुख्य गाथा है, जहाँ से भारत की अर्थव्यवस्था गड़बड़ाती है।
स्वतंत्रता के लिए करीब एक सदी तक चले संघर्ष के बाद विदेशी हमारा देश तो छोड़ गए, लेकिन उन्होंने एक ऐसा भारत छोड़ा जो आर्थिक रूप से बदहाल हो चुका था, जहां गरीबी और विषमता का बोलबाला था और उद्योग धंधे चौपट हो चुके थे। इस तरह से भारत से बाहरी आक्रमण तो गया, लेकिन भारत की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करके गया, भारत की ईमानदारी को बर्बाद करके गया, भारत के भारत में इतनी ज़्यादा विषमताएं समेट दिया कि अब इससे देश सत्तर सालों तक यानी आज़ादी के बाद अभी तक नहीं निकल पाया है। प्रखर देशभक्त स्वतंत्रता सेनानियों ने गरीबी और आर्थिक विषमता मिटाने के संकल्प के साथ देश की बागडोर तो संभाली। उनमें कई ऐसे सेनानी थे जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई के लिए अपनी आकर्षक पेशेवर जिंदगी और वैभव संपन्न जीवन शैली को भी त्याग दिया। अपने चौहत्तर वर्ष की राजनीतिक स्वतंत्रता के इतिहास में भारत कई राजनीतिक एवं आर्थिक घटनाक्रमों का गवाह भी बना। इसमें तेज डीजीपी, प्रति व्यक्ति आय वृद्धि, गरीबी उन्मूलन और सियासी कामयाबियों का दौर भी रहा। इसके बावजूद भारत अभी भी परिणाममुखी राष्ट्र के रूप में अपना पहचान नहीं बना सका। जब भी हमें कोई चुनौती मिलती है तो शक्तिशाली राष्ट्र या शक्तिशाली देशों का समर्थन लेने के लिए हमें मजबूर होना पड़ता है। हाल के दौर में मीडिया के कुछ हलकों में 30 साल पहले लाइसेंस परमिट राज की समाप्ति और आर्थिक सुधारों की शुरुआत से संबंधित विमर्श को धार दी गई। हालांकि इसमें से कुछ बाधाओं की बाधाएं तो कभी पूरी तरह से नहीं दूर हुई। नीति नियोजन से जुड़े कुछ लोगों ने इस दौरान यह भी स्मरण किया कि आखिर किन मोर्चों पर अवसर गंवा दिए गए। दिलचस्प यह है कि जिस दौर को उन्होंने अवसर गंवाने वाला बताया, उसी दौर या उसी दौरान में उनमें से कुछ लोग नीति निर्माण के क्षेत्र में सक्रिय भी रहे। उन्होंने ढांचागत सुधारों और देश की आर्थिक वृद्धि में निरंतर बढ़ोतरी की दिशा में कोई मदद नहीं की। असल में राजनीतिक साहस का अभाव इसकी सबसे बड़ी वजह रही होगी। हम एक संभावना ही बता सकते हैं, बाकी हम नहीं बता सकते हैं। इन सुधारों से होने वाली मुश्किलों को लेकर क्या प्रतिक्रिया देते होंगे, क्या राजनीतिक परेशानी थी, क्या सियासतदानों के ऊपर कौन से दबाव थे जो कड़े और मजबूत फैसले नहीं ले सके। इसके बजाय अपनी सरकारों की मियाद बढ़ाने के लिए चुनावी खैरात बांटने की होड़ लग गई। इससे भी भारतीय अर्थव्यवस्था को एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ। यह देश माने या ना माने, हर पाँच साल पे छोटे बड़े होने वाले चुनाव अरबों खरब रुपए की खर्च को ले जाते हैं, जो भारतीय अर्थव्यवस्था को कहीं ना कहीं जरूर चौपट करता है। चीन सहित अधिकांश शक्तिशाली देशों ने अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाकर, गरीबी को हटाकर और बेहतरी के व्यापक पहलुओं को स्थापित करके ही प्रतिष्ठा पाई है और शक्तिशाली देश अपनी जगह बनाई है। भारत अब और इंतजार नहीं कर सकता है। भूमि, श्रम और पूंजी जैसे संसाधनों का प्राथमिकता के आधार पर निर्धारण और उत्पादकता में वृद्धि से ही ऊंचा आर्थिक विकास सुनिश्चित होता है। हमारे पास पूंजी की आपूर्ति तंग है, तकनीकी में भी यही स्थिति है। ऐसे में ढांचागत सुधार अनिवार्य हो गए हैं ताकि संसाधनों की गुणवत्ता वृद्धि कर लाभ उठाया जा सके।